आज हमिले संभीदान सवा मा अउपचारिक रूप मा आपनो असंतुष्टी इरो बिरोध लाई तर्ता गरायका छों। संभीदान सवा का अद्धक्षे महोदयले एस तर्प गंबीर ध्याना आकर्षन भायतों कुरापनी गर्णु भाको छा। आज हमिले संचीप्त रूप मा प्रधानमंत्री सुषिल कोईरालाजी संभापनी गर्णु भाको छा। वहारले पनी सकारात्मक गर्णु भाको छा। अब हमिले प्रतिक्ष्यामा छों। कि जुन यो प्रस्तावली निर्माड समितिले अंतरिम संभिधान नियमावली र कार्या देश विपरित गर्णु गर्यको निर्णे छा। त्यसलाई सच्च्याईने चा भन्ने हमिले आसा गर्यका छों। अब त्यो सच्च्याईयो भने सुभाविक रूपले हमिले आपनों एजेंडालाई प्रश्णको रूपमा प्रस्तुत गरेरा संभिधान निर्माड को प्रक्रियामा सहबागी हों छों। एदी त्यो अधिकार बाठा हमिलाई बंचित गरियो भने हमरो प्रतिरोद निरंतर रूपमा जारी रहाँ। जास्तो अगे जलनाथनाले किये बननों बनाशे त्यो पहले नेड़े वाईशे के विश्यामा फेरी तुरंत प्रश्ण बनावनु जरूरी छाईना त्यो कुरा आवरोचे ताफला हावसेकल आएमा समिधान स्वावान संभिधान मायर पत्पनी गरोशाखनों छो त्यो व पैक्षेता गणातांतरा शंग्यता को विपक्षेमा प्रश्ण उठावना पाईदेना मंडा और्ल्य खिये पोचे तर क्या सुघडे पिश्याम स्वावाई स अंतरीम समिधान में चाले खाईर। ते अंतरीम संभीधान न या संभीधान वो बने देखों उन्य यह चाल प्रफहलतृ 12 Announcer अरु बिशय पन्परोई प्रश्नकरण पन्परोई देखने नेपाल नेपाल ने उठाएक तीनोटा महिट्म पर भिश्नकर्ण निया प्रफहलेन नियिक पाले नने भागे को उन्य ठ अब जनता को अगारी हमिले ती एजेंडा बोके रख गये का छों जनता ले त्याई एजेंडा को निमीत हमिले मत देखा छन अनि त्यों बारे मां प्रश्ण पने उठाऊना न पाऊनी येस तो निरंपुस सहीली ता मलाय लाग चा यो प्रजात अंत्र को उपहास